नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं वीरेंद्र कुमार स्वागत करता हूं आपका SACHIN ACADEMY YouTube channel और SACHIN ACADEMY ऑफिशियल ऐप पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि SACHIN ACADEMY पर जो है bihar 7th phase की जो टीचर वैकेंसी डिक्लेयर हुई है उसके लिए Batch स्टार्ट हो चुका है। और Batch में अगर आप देख रहे हैं तो PRT complete batch, PRT complete batch आप देख रहे हैं, पीआरटी कंप्लीट Batch और टीजीटी और पीजीटी के लिए लैंग्वेज का और जनरल स्टडीज का Batch. अब इस Batch से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए, किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएं और गूगल प्ले स्टोर से जो है SACHIN ACADEMY यानी कि SACHIN ACADEMY official app download करें। ऐप डाउनलोड करने के बाद कोर्स से सारी रिलेटेड जानकारी आपको वहां मिल जाएंगी। तो आप जो है प्ले स्टोर पर जाकर SACHIN ACADEMY official app download करें। मैं वीरेंद्र कुमार इस Batch में आपको पढ़ाने वाला हूं जनरल स्टडीज में पॉलिटी और हिस्ट्री का सेक्शन। सिलेबस लगभग लगभग आप सभी ने देख लिया है कि जो एसएसटी का जो सिलेबस है, एसएसटी जो आपको लिखा है उसमें सामाजिक विज्ञान, उसमें पॉलिटी और हिस्ट्री का पोर्शन मैं कराने वाला हूं। पॉलिटी और हिस्ट्री का पोर्शन मैं कराने वाला हूं आपको। और आज जो है आपकी एक इंट्रोडक्शन क्लास के तौर पर जो है आपकी एक डेमो के तौर पर क्लास है, तो आप इसमें ये समझना, तो आज जो मैं क्लास ले रहा हूं वो पॉलिटी की क्लास है बच्चे। तो पॉलिटी जब हम देखते हैं तो वहां तो केवल एसएसटी लिखा है कि सामाजिक विज्ञान, तो उसमें पॉलिटी के क्या विषय होंगे ऐसा तो उन्होंने खोल कर दिया नहीं है कि पॉलिटी के कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे या कौन-कौन से टॉपिक होंगे। तो हम अदर एग्जाम के आधार पर जो है अपने सिलेबस का निर्धारण करते हैं बच्चे। दूसरी बात, एक बात ये और याद रखनी है आपको कि बीपीएससी जो है आपका पेपर कंडक्ट कराने वाला है, और बीपीएससी ऐसा तो है नहीं कि हल्के मोटों में करेगा। अगर आप सिलेबस के नीचे भी देखेंगे तो वहां लिखा गया है कि जो प्राइमरी है या जूनियर है उसमें लिखा गया है कि जो क्वेश्चन होंगे वो आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग होंगे। इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि प्राइमरी टीचर के लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है क्वेश्चनों का स्टैंडर्ड उसके अनुसार होगा, जूनियर का जो है उसकी क्वालिफिकेशन के अनुसार होगा। तो अब बीपीएससी ले रहा है तो हम इसे हल्के में भी नहीं ले सकते, और बीपीएससी ले रहा है तो हम इसे अपर पीसीएस से भी कंपेयर नहीं कर सकते, यानी कि दोनों के बीच में रहेगा ना उतना टफ रहेगा कि हम पीसीएस की तैयारी करना शुरू कर दें, और ना ही इतना आसान रहेगा कि बिल्कुल ही हम लेवल गिरा दें। लेकिन फिर भी आप ये मान सकते हो कि जैसा रेलवे में जो बिहार के बच्चे रेलवे की परीक्षा देते होंगे, रेलवे एनटीपीसी या जो है लोको पायलट में, या उधर एसएससी में हम बात करें, एसएससी के बहुत सारे क्वेश्चनों में जो पेपर का लेवल रहता है उसी के अनुसार यहाँ चीज़ें रहने वाली हैं बच्चे। एक बार हम मोटा-मोटा सा सिलेबस देख लेते हैं। अगर मैं सिलेबस की बात करूं कि सिलेबस क्या है तो इसकी और बात कर लेते हैं बच्चे।
तो यहाँ हम बात करें कि सिलेबस क्या रहने वाला है, तो इसमें एक बात और समझना, ये बीपीएससी में मैंने पॉलिटी के वो चैप्टर छांटे हैं जहां से क्वेश्चन पूछते हैं, तो लगभग लगभग हर क्वेश्चन से पूछते हैं। और डीएसएसबी में आप देखें चैप्टर सभी में सेम होते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई सिलेबस अलग होता है, चैप्टर लगभग लगभग सभी एग्जाम्स में सेम रहते हैं, बस क्वेश्चन का स्टैंडर्ड डाउन और अप हो जाता है, क्वेश्चन पूछने का पैटर्न चेंज हो जाता है। जैसे हम देखें भारत का संवैधानिक विकास की बात करें तो भारत के संवैधानिक विकास से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा अगर आप बात करें कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली और संविधान निर्माण का जो प्रोसेस है वहां भी हम पढ़ेंगे, उसे हम पढ़ेंगे। इससे आगे अगर मैं बात करूं कि संविधान सभा की बात बात करूं कि संविधान सभा की जो मेजर कमेटी थी वो कौन कौन सी थी, संविधान सभा की प्रमुख समितियां कौन कौन सी थी, संविधान सभा के सोर्स क्या थे, जो हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाया उसमें किस किस संविधान से क्या क्या ले रखा है। हमें आर्टिकल पढ़ने हैं, आर्टिकल संविधान के प्रमुख जो है पार्ट पढ़ने हैं, major parts of the Indian constitution, schedule पढ़नी है जो बारह अनुसूचियां हैं। फिर हम बात करें तो संविधान की आप देखें प्रस्तावना, प्रेम्बल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नेशनल सिंबल राष्ट्रीय प्रतीक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे जो है नेशनल सॉन्ग पूछ सकता है, नेशनल एंथम पूछ सकता है, नेशनल फ्लैग के बारे में पूछ सकता है, नेशनल बर्ड पूछ सकता है, नेशनल ट्री पूछ सकता है, कुछ भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन। जो संविधान का भाग एक है वो राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र है, उसमें स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी पढ़नी है आर्टिकल एक से चार तक। फिर नागरिकता से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, द सिटीजनशिप से, फंडामेंटल राइट से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मूल अधिकारों से। तो लगभग लगभग वो सब टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो अदर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बस बात आती है लेवल की, और हम अपने लेवल को ना तो बहुत नीचे रखेंगे और ना ही अपर पीसीएस के ऊपर चले जाएंगे। नीचे रखने का मतलब है कि कोई फायदा नहीं, और जरूरत से ज्यादा ऊपर रखने का भी कोई फायदा नहीं होता है। तो हम अपने कोर्स को जो है आप कह सकते हो मॉडरेट या एवरेज में रखेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें फिर जो है डीपीएसपी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मूल कर्तव्य से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो भारत सरकार या केंद्रीय सरकार में जो मंत्रिपरिषद होती है वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल हम जिसे बोलते हैं, महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिसे हम कैग बोलते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछते हैं। संसद से भी क्वेश्चन पूछते हैं, लोकसभा और राज्यसभा से। फिर संसदीय समितियां की हम बात करें, संसदीय समितियों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर मैं राज्य की बात आ जाऊं तो गवर्नर राज्यपाल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर राज्य विधानमंडल और मंत्रिपरिषद से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
आगे टॉपिक देखें तो आप देख रहे हो कि हाई कोर्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबऑर्डिनेट कोर्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो इमरजेंसी प्रोविजन है आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद फाइनेंस कमीशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फाइनेंस कमीशन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। योजना आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन जो अब नीति आयोग बन गया है, दो हज़ार पंद्रह से नीति आयोग बन गया है, वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इलेक्शन कमीशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। संविधान में हुए महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण संविधान संशोधन से, अमेंडमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑफिशियल लैंग्वेज से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हमारी राजकीय भाषा क्या है, किस आर्टिकल में है। स्थानीय स्वशासन, पंचायती राज जिसे बोलते हो या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बोलते हो, वहां से भी क्वेश्चन। और एक हमने विविध रख लिया कि कुछ क्वेश्चन मिसलेनियस करंट से जुड़े हुए पॉलिटी के कुछ मुद्दे पूछे जाते हैं। तो इस तरह से लगभग लगभग सारे चैप्टर हम कंप्लीट करेंगे। कोई भी क्वेश्चन अपनी पढ़ाई को इस तरह से करेंगे कि पहले किसी भी चैप्टर को हम उठाएंगे तो उसका कंटेंट और प्लस उसके बाद में जो है प्रीवियस क्वेश्चन, अलग अलग परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन पर हम प्रैक्टिस करेंगे। क्योंकि जो नए बच्चे होते हैं वो पढ़ने के बाद यही नहीं समझ पाते कि क्वेश्चन कैसे फ्रेम होते हैं। बहुत सारे मैं कमेंट देखता हूं अपने अलग अलग Batch में कि बच्चे पूछते हैं कि सर यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, क्वेश्चन कैसे फ्रेम होगा। तो हम जो है मतलब अलग अलग परीक्षाओं में लिए गए या पूछे गए प्रश्न जो है चैप्टर करने के बाद कंप्लीट करेंगे। तो अगर कंटेंट और क्वेश्चन प्रैक्टिस हम मिलाकर साथ साथ करते हैं तो मुझे नहीं लगता, पॉसिबिलिटी यही है कि 90 से 95 परसेंट क्वेश्चन हमारी पहुंच में होंगे। सारे क्वेश्चन का दावा नहीं किया जा सकता, एक दो क्वेश्चन बाहर भी जा सकते हैं। ठीक है, तो आज हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि आखिर पढ़ना तो हमें रोज है, लेकिन आज हम ये देखते हैं कि हम अपनी क्लास में पढ़ने वाले किस तरीके से हैं, टॉपिक को किस तरीके से पढ़ाया जाए कि उसकी सारी चीजें हम कवर कर लें और बेहतर अंडरस्टैंडिंग के साथ जो है हम चीजें पूरी करें बच्चे। तो ये कोर्स जो है परचेज करने के लिए, कोर्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए आपको कहाँ जाना है, SACHIN ACADEMY ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करना है। अगर प्ले स्टोर से कोई ऐप डाउनलोड करने में कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक Link दिया गया है, वहां से भी आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं SACHIN ACADEMY ऑफिशियल ऐप को। तो चले हम आज की क्लास में एक टॉपिक ले लेते हैं बच्चे, एक टॉपिक लेते हैं। जैसे मान लो मैंने कहा, सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई संसद पढ़ते हैं, यानी कि एक होती है गवर्नमेंट। क्या होती है? तो आपने कहा गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट। इसे हम क्या बोलते हैं? तो आपने कहा सरकार बोलते हैं। ठीक है, सरकार। समझना बच्चे ध्यान से, मैं जानबूझकर जो है क्लास में ऐसा ही टॉपिक लेता हूं जिससे टॉपिक को समझने में बच्चों को जो है प्रॉब्लम आती है, तो मैं जानबूझकर लेता हूं ताकि आपको ये अंदाजा लग जाए कि क्लास किस लेवल की होने वाली है और कितने बेहतर तरीके से चीजें आपके लिए होने वाली है। तो अगर गवर्नमेंट की बात करें बच्चे, तो किसी भी देश की सरकार होती है उसके कुछ अंग होते हैं। क्या होते हैं? अंग होते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं ऑर्गन। क्या बोलते हैं? ऑर्गन बोलते हैं। और किसी भी देश की जो सरकार होती है उसकी कुछ इकाई होती है जिसे हम बोलते हैं यूनिट। क्या बोलते हैं? यूनिट।
अब अगर मैं बात करूं कि जो भारत सरकार हम पढ़ेंगे तो भारत सरकार में इकाई के अंग कितने होते हैं, भारत सरकार में जो अंग होते हैं वो कितने होते हैं, तो अगर मैं बात करूं तीन अंग होते हैं, जिसे हम पहला बोलते हैं कार्यपालिका। क्या बोलते हैं? कार्यपालिका। कार्यपालिका को इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम? एग्जीक्यूटिव बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव बोलते हैं, ठीक है। दूसरा जो अंग होता है जिसे आप विधायिका बोलते हो, विधायिका, विधायिका। और विधायिका की अगर मैं बात करूं तो लेजिस्लेटिव बोलते हैं, लेजिस्लेटिव बोलते हैं। तीसरा होता है जिसे हम बोलते हैं न्यायपालिका, न्यायपालिका, न्यायपालिका। और न्यायपालिका हम क्या बोलते हैं? जुडिशियरी बोलते हैं, जुडिशियरी यानी कि न्यायपालिका। ये किसी भी देश में सरकार के अंग होते हैं। हमारे देश में तीन अंग होते हैं सरकार के। तो अगर आपसे क्वेश्चन कोई पूछता है कि सरकार के कितने अंग होते हैं, तो सरकार के तीन ऑर्गन होते हैं, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, जिनके माध्यम से सरकार काम करती है। अगर मैं इकाई की बात करूं, इकाई का मतलब होता है यूनिट, किस किस लेवल पर सरकार का गठन किया जाता है। तो अगर मैं यहाँ इकाई की बात करूं बच्चे, तो इकाई भी जो है कितनी होती है? तीन होती है। पहली होती है संघ। क्या होती है? संघ। इसे हम केंद्र भी बोलते हैं कि संघ लेवल पर या केंद्र लेवल पर एक सरकार होती है। दूसरा किस लेवल पर आते हैं, उसके नीचे हम आते हैं, तो दूसरी होती है राज्य लेवल पर, राज्य लेवल पर। और तीसरी जो सरकार होती है वो होती है स्थानीय सरकार या लोकल, स्थानीय सरकार। तो जो सरकार होती है उसके तीन लेवल होते हैं। जैसे हमारी भारत सरकार है तो वो कौन सी होगी? संघ या केंद्र सरकार की। जैसे किसी भी राज्य की, मान लो बिहार के बच्चे जो है ज्यादा होंगे तो बिहार जो है नीतीश कुमार जी जो है वो किस लेवल की सरकार चलाते हैं? राज्य लेवल के। और आपके ग्रामों में जो पंचायत चलती है वो स्थानीय सरकार होती है। ग्रामों पे ग्राम के लेवल से चलती है, जिसे ग्राम पंचायत या ग्राम सभा बोलते हैं। ब्लॉक में जो है ब्लॉक प्रमुख होता है और जिला पंचायतों में जिला पंचायत अध्यक्ष होता है। ये स्थानीय सरकार होती है, ठीक है। फिर आप नगरों के हिसाब से भी देखेंगे, नगरों में जो है कहीं कहीं नगर परिषद होती है, कहीं नगर पालिका होती है, कहीं नगर निगम होते हैं। वो जनसंख्या के हिसाब से चीजें होती हैं जब हम पढ़ेंगे आगे। तो इस तरह से हमने देखा कि भाई सरकार के जो है तीन अंग होते हैं और तीन इकाई होती है। अब बहुत सारे बच्चे यही नहीं जानते कि कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है और न्यायपालिका क्या होती है। इसे हम समझते हैं बच्चे क्या होती है। तो अगर मैं कार्यपालिका की बात करूं तो आप कह सकते हो जो कानून को लागू करती है, जो कानून को लागू करती है, कानून को लागू करने का काम होता है।
तो कानून को लागू करने का काम कौन करती है? कार्यपालिका करते हैं। विधायिका क्या काम करती है? ये कानून का निर्माण करती है, कानून का निर्माण करती है, ये कानून का निर्माण करती है। समझ गए बच्चे? ये कानून का निर्माण करती है। और न्यायपालिका क्या करती है? विधायिका द्वारा जो कानून बनाया गया है वो संविधान के अनुसार है, विधि सम्मत है या नहीं है, ये इस रूप में जो है कानून की एक्सप्लेनेशन करती है, व्याख्या करती है। तो न्यायपालिका का काम क्या होता है? कानून को एक्सप्लेनेशन करना है, यानी कि कानून की व्याख्या करना, कानून की व्याख्या करना बच्चे इसका काम होता है। अब समझना ध्यान से, यानी कि विधायिका कानून बना रही है, कार्यपालिका कानून को लागू कर रही है और न्यायपालिका ये देख रही है कि जो कानून बनाया गया है वो संविधान और विधि के अनुसार ही बनाया गया है, जो भी प्रोसेस होता है उसे सही कायदे में ईमानदारी से जो है फॉलो किया गया है। इस आधार पर जो है न्यायपालिका कानून की व्याख्या करती है। अब हम बात करते हैं कैसे कैसे होता है ये समझते हैं, कार्यपालिका या और चीजों को समझते हैं। जैसे मैंने ये कहा बच्चे, मान लो ये जो है आपने ये कहा कि ये 140 करोड़ देश की जनसंख्या है। क्या है बच्चे? 140 करोड़ जो है हमारे यहाँ क्या है, लोग हैं। अब हमने देखा इसमें जो है ऐसे लोग होंगे जो 18 वर्ष के जो होंगे, 18 वर्ष प्लस के जो होंगे। अब इसमें जो है, इसमें से भी क्या होगा, ये होंगे जिसे 18 वर्ष प्लस का होगा और प्लस जो है उसकी वोट होगी, वोट होगी। इसे हम बोलते हैं निर्वाचक मंडल। क्या बोलते हैं? निर्वाचक मंडल। यानी कि जो वोट डालता है किसी भी चुनाव में, जो वोट डालने का जिन्हें अधिकार होता है उसे हम निर्वाचक मंडल बोलते हैं। जैसे लोकसभा के चुनाव में आपको पता है जनता वोट डालती है, तो सारी जनता थोड़ी वोट डालती है, बहुत सारे आदमी ऐसे भी मिल जाएंगे जो पचास साल की उम्र में भी वोट नहीं डाल पा रहे होंगे। क्यों? क्योंकि वोटर लिस्ट में उनका नाम ही नहीं है, वोट ही नहीं बनी हुई है उनकी। तो वही बंदा वोट डाल पाता है जो 18 साल प्लस का है और जिसकी वोट बनी हुई है, यानी कि वोटर लिस्ट में नाम है। ये किसका चुनाव करता है? तो ये जो निर्वाचक मंडल है ये विधायिका का चुनाव करता है। किसका बच्चे? विधायिका का। ये विधायिका का चुनाव करता है, विधायिका का चुनाव। विधायिका का चुनाव क्या होता है? जैसे आप कहते हैं कि लोकसभा सदस्य होते हैं, राज्यसभा, हालांकि राज्यसभा सदस्यों का चुनाव जो है जनता नहीं करती, वो इनडायरेक्टली होता है, जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि करते हैं, लेकिन समझाने के क्रम में आप समझिए, ठीक है। तो विधायिका का चुनाव करती है और विधायिका के सदस्यों में से कार्यपालिका चुनी जाती है। तो आप कहोगे कि विधायिका, विधायिका के सदस्यों में से, के सदस्यों में से कार्यपालिका का चुनाव होता है, कार्यपालिका का चुनाव होता है, कार्यपालिका का चुनाव होता है। ठीक, जैसे मान लो, अब मान लो हम देश की बात करें तो माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार है। अब सरकार में जो मंत्री होंगे वो सारे के सारे जो है चुनाव जीत कर आए होंगे, वो या तो लोकसभा से चुनाव जीत कर आए होंगे या राज्यसभा से। यानी कि कार्यपालिका का सदस्य बनने के लिए जरूरी है कि आपको संसद का सदस्य यानी कि विधायिका का सदस्य होना चाहिए। वो अलग बात है कि विधायिका का संसद आप लोकसभा से चुनकर आए हैं या राज्यसभा से चुनकर आए हैं, यानी कि जो भी विधायिका का सदस्य होगा वही कार्यपालिका का सदस्य बनेगा। पक्की बात, ये तो आप समझ गए। इसका मतलब ये हुआ, अगर आपसे कभी जो है क्वेश्चन पूछ लें, कभी रीजनिंग में क्वेश्चन पूछ लें कि कार्यपालिका और विधायिका में कैसा संबंध होता है, तो कार्यपालिका और विधायिका में ऐसा संबंध होता है बच्चे। ना तो विधायिका के सारे सदस्य मंत्री तो नहीं होते ना, सारे सदस्य मंत्री नहीं होते, क्लियर है। तो आप ये कह सकते हो कि अगर ये विधायिका है, अगर ये विधायिका है और ये कार्यपालिका है, कार्यपालिका है, तो यहां जो संबंध होता है वो वेन डायग्राम इस तरह से बनता है, यानी कि विधायिका के कुछ सदस्य कार्यपालिका के सदस्य भी होते हैं, पक्की बात है। अब आप इसे दूसरे तरीके से भी तोड़ सकते हो कि सर ये तो वो हैं जो कार्यपालिका विधायिका के सदस्य हैं, ठीक है। देखो ये दोनों तरीके से बन सकता है। आप इसे ऐसे भी बना सकते हो, इसी डायग्राम को इस तरह से भी बन सकता है कि ये तो है कार्यपालिका, क्या है ये कार्यपालिका, और ये है विधायिका। समझना ध्यान से, विधायिका यानी कि कार्यपालिका के सारे सदस्य जो है विधायिका के सदस्य होते हैं, तो इस संदर्भ में ठीक है। लेकिन कई बार यह भी ठीक होता है बच्चे, और कई बार यह भी ठीक होता है। कुल मिलाकर मैं ये बताना चाह रहा हूं कि कार्यपालिका और विधायिका के बीच शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत होता है। कैसा होता है? शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत होता है, कॉम्बिनेशन का। क्यों होता है? अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि कार्यपालिका और विधायिका में शक्तियों का सम्मिश्रण का सिद्धांत क्यों होता है, तो उसका रीजन है कि कार्यपालिका का सदस्य बनने के लिए जो है आपको विधायिका का सदस्य बनना ही बनना पड़ेगा। अगर कोई व्यक्ति जो है कार्यपालिका का सदस्य बनते समय विधायिका का सदस्य नहीं है, यानी कि वो लोकसभा और राज्यसभा का सदस्य नहीं है, तो उसे अपने मंत्री बनने के छह महीने के अंदर अंदर जो है किसी न किसी सदन का सदस्य बनना पड़ेगा, अन्यथा उसे रिजाइन करना पड़ जाएगा, त्यागपत्र देना पड़ जाएगा। तो ये समझ गए कार्यपालिका और विधायिका का मतलब क्या होता है। अब एक चीज और समझो बच्चे कि आखिर कई बार डायग्राम यहां से भी बन रहा है और कई बार यहां से भी बन रहा है। तो एक चीज और समझे, जो ये विधायिका होती है, जो ये विधायिका होती है, इस विधायिका को ही हम संसद बोलते हैं बच्चे। क्या बोलते हैं? इस विधायिका को ही हम संसद बोलते हैं। तो विधायिका कहें या संसद कहें, ठीक है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव अगर कह रहे हैं केंद्रीय विधानसभा, तो वो भारत सरकार वाली है, यानी कि संसद है। अगर स्टेट लेजिस्लेटिव बोल रहे हैं तो इसका मतलब वो क्या है, तो आप कहोगे वो विधानमंडल है, जिसमें विधानसभा और विधान परिषद मिलकर काम करते हैं। अब यहां विधायिका और संसद की हम बात करते हैं बच्चे, तो इसमें से कौन निकला, तो आपने कहा इसमें से जो है कार्यपालिका निकली, यानी कि एग्जीक्यूटिव निकले। अब ये समझ लो, ये जो कार्यपालिका होती है, ये कार्यपालिका दो तरह की होती है बच्चे, दो तरह की। एक होती है राजनीतिक कार्यपालिका। क्या होती है? राजनीतिक कार्यपालिका होती है, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं? राजनीतिक कार्यपालिका को अगर मैं कहूं तो इसे इंग्लिश में बोलते हैं पॉलिटिकल, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। जितने भी मंत्री होते हैं, यानी कि सारे के सारे जो मंत्री होते हैं वो इसका हिस्सा होते हैं बच्चे। और एक होती है प्रशासनिक कार्यपालिका। क्या होती है? प्रशासनिक कार्यपालिका। तो मंत्री ही थोड़ी कानून को लागू कराते हैं, कानून को लागू तो आईएएस, पीसीएस, पुलिस ये सब कराते हैं, प्रशासनिक कार्यपालिका। इसे हम बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव। देखो ये क्या होती है, ये अस्थायी होती है, ये प्रॉपर नहीं होती, स्थायी नहीं होती, ये अस्थायी होती है। और जबकि ये जो प्रशासनिक कार्यपालिका होती है ये स्थायी होती है। तो अगर मैं बात करूं, ये जो प्रशासनिक कार्यपालिका है ये वाली, ये क्या होती है, इसी को हम बोलते हैं नौकरशाही। क्या बोलते हैं? नौकरशाही, या जिसे आप ब्यूरोक्रेसी बोलते हो। और इसे जो कहते हैं हम, इसे क्या कहते हैं, जितने भी मंत्री होते हैं, ठीक है, मंत्री परिषद। जो मंत्री परिषद होती है उसे हम बोलते हैं राजनीतिक कार्यपालिका। तो जब हम जो डायग्राम बना रहे हैं ना इस तरह से, तो इस तरह से जो हम डायग्राम बना रहे हैं ये इस तरह से, ये क्या है, तो आपने कहा ये विधायिका है, ये विधायिका है। और ये क्या है, तो आपने कहा ये कार्यपालिका है, कार्यपालिका। तो जब आप कार्यपालिका कह रहे हो ना, तो विधायिका और कार्यपालिका का जो हिस्सा कॉमन होता है वो क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है जिसे आप बोलते हो राजनीतिक कार्यपालिका। समझ गए ना, राजनीतिक कार्यपालिका, राजनीतिक कार्यपालिका। और ये जो ये वाला हिस्सा होता है, ये वाला, ये वाला जो हिस्सा होता है बाकी का, इसे हम बोलते हैं प्रशासनिक कार्यपालिका। क्या बोलते हैं? प्रशासनिक कार्यपालिका। चीजें समझ में आ रही है, मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है।
चीजें समझ में आ रही होगी मैं उम्मीद करता हूं। तो कार्यपालिका क्या होती है? जो कानून को लागू करती है। दो तरह की होती है, राजनीतिक कार्यपालिका और प्रशासनिक कार्यपालिका। राजनीतिक कार्यपालिका का मतलब होता है मंत्रिपरिषद का। राजनीतिक कार्यपालिका का जो सदस्य होगा वो विधायिका का सदस्य जरूर होगा, भले ही चाहे वो लोकसभा से चुनकर आया हो चाहे राज्यसभा से चुनकर आया हो, ठीक है। तो विधायिका को ही हम संसद कहते हैं। ये चीजें समझ गए। अब हम लगाते हैं हेडिंग, ये चीजें समझने से पहले अब एक न्यायपालिका वाला समझ लीजिए, न्यायपालिका वाली और चीज समझ लीजिए। देखो अगर मैं बात करूं, मान लो ये कार्यपालिका है, ये कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव, ठीक, और ये विधायिका है, ये विधायिका है। तो कार्यपालिका और विधायिका के बीच में ऐसा संबंध होता है जबकि न्यायपालिका बिल्कुल अलग होती है। अगर कभी जो है आपसे रीजनिंग में तीनों का जो है रिलेशन पूछ लें तो इस तरह से बनता है, यानी कि कार्यपालिका और विधायिका के बीच जो है शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत लागू होता है, जबकि विधायिका और न्यायपालिका के बीच में जो है शक्तियों के पृथक्करण सेपरेशन का रूल लागू होता है। तो इनके बीच में अगर मैं बात करूं तो आप कहोगे इनके बीच में शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत होता है। क्या होता है? शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत होता है। सम शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत होता है, ठीक है, का सिद्धांत। और अगर मैं इन दोनों के बीच बात करूं तो इन दोनों के बाद जो है शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत होता है। पृथक इस तरह से पृथक्करण का सिद्धांत लागू होता है। यानी कि इनके ऐसा तो कोई नहीं होगा ना जो संसद सदस्य भी हो और जज भी बन जाए, या कोई ऐसा तो नहीं होगा ना जो जज भी है और मंत्री भी है, ऐसा तो नहीं होगा ना। बाद में रिटायरमेंट के बाद भले बन जाए, वो अलग बात है। तो अगर कार्यपालिका और विधायिका के बीच करें तो शक्तियों के सम्मिश्रण का सिद्धांत है, दोनों एक दूसरे का हिस्सा होते हैं। न्यायपालिका का कोई मतलब नहीं है, वो बिल्कुल अलग है, तो वहां सेपरेशन का रूल लागू होता है, ठीक। अब हमें जैसे हम टॉपिक पढ़ेंगे जिसे हम बोलते हैं विधायिका या संसद। क्या बोलते हैं? विधायिका या संसद, या संसद। जब हम इसे पढ़ेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे बच्चे? सबसे पहले पढ़ते हैं गठन। इस तरह से हम पढ़ेंगे, एक भी हेडिंग हमसे छूट ना जाए। गठन, इसे हम क्या बोलते हैं? तो आपने कहा कंपोजिशन बोलते हैं या स्ट्रक्चर बोलते हैं। कंपोजिशन कि विधायिका का गठन कैसे कैसे होता है। सबसे पहले हमें यह पढ़ना चाहिए कि विधायिका का गठन कैसे कैसे होता है। दूसरा हम क्या पढ़ेंगे कि गठन हो गया तो इसके पीठासीन अधिकारी कौन कौन होते हैं, इसके पीठासीन अधिकारी कौन कौन होते हैं। और पीठासीन अधिकारी का मतलब क्या होता है? तो आप कहते हो प्रेजिडिंग ऑफिसर हम इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Presiding officer.
प्रेजिडिंग ऑफिसर। अब पीठासीन जो अधिकारी होते हैं ना, कुल मिला के इसमें लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा उपाध्यक्ष, राज्यसभा सभापति और उपसभापति हम पढ़ते हैं, ठीक। फिर तीसरे नंबर पर जो हमें इसमें पढ़ना चाहिए, हमें इसमें पढ़ना चाहिए संसद सदस्यों की योग्यता क्या है, संसद सदस्यों की योग्यता क्या है, क्या क्या योग्यता चाहिए उसे। अगर हमें संसद का सदस्य बनना है तो योग्यता क्या चाहिए, यानी कि क्वालिफिकेशन क्या क्या होती है, क्वालिफिकेशन क्या क्या होती है। फिर चौथा हमें पढ़ना पड़ता है संसद सदस्यों की अयोग्यता क्या होती है, अयोग्यताएं यानी कि कौन कौन सी बातें हैं जिससे जो है उनकी क्वालिफिकेशन यानी कि संसद सदस्य जा सकती है, डिस्क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन ये भी आपको हमें पता होना चाहिए। हमें जो है संसदीय कार्यवाही पढ़नी पड़ती है, संसदीय कार्यवाही पढ़नी पड़ती है, क्या बोलते हैं, पार्लियामेंट्री एक्शन पढ़ने पड़ते हैं, पार्लियामेंट्री एक्शन पढ़ने पड़ते हैं, पार्लियामेंट्री एक्शन। इसमें समझते हो ना पार्लियामेंट्री एक्शन क्या होता है। जैसे हमें स्थगन पढ़ना होता है, क्या होता है स्थगन, हमें विघटन पढ़ना होता है, क्या होता है, सत्र क्या होता है, अधिवेशन क्या होता है, मानसून सत्र क्या है, शून्यकाल क्या है, प्रश्नकाल क्या है, तारांकित प्रश्न क्या है, अनस्टार्ड क्वेश्चन क्या है। तो ये सारी क्या होती है, संसदीय कार्यवाही होती है बच्चे, संसदीय कार्यवाही होती है। और एक चीज अगर मैं कहूं इसमें तो हमें संसदीय विशेषाधिकार पढ़ने पड़ते हैं, यानी कि संसदों के क्या क्या विशेषाधिकार हैं, संसदीय विशेषाधिकार पढ़ने पड़ते हैं, विशेषाधिकार पढ़ने पड़ते हैं, जिसे हम बोलते हैं प्रिविलेजेस। क्या बोलते हैं, प्रिविलेजेस। इतनी सारी चीजें हमें पढ़नी पड़ती है और इनमें फिर अपने आप में जो है हेडिंग आती चली जाएंगी। तो हमें क्या पढ़ना है, विधायिका संसद का गठन, उसके पीठासीन अधिकारी, अगर संसद का सदस्य बनना है तो उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, किन किन बातों के होने पर आपकी सदस्यता जो है खत्म हो सकती है, डिस्क्वालिफिकेशन। संसदीय विशेषाधिकार प्रिविलेजेस हम देखते हैं कि संसद सदस्य बनने पर आपको कौन कौन से विशेष अधिकार मिल जाते हैं, संसद की कार्यवाही कैसे होती है, पार्लियामेंट्री एक्शन कैसे होता है, सत्र क्या होता है, अधिवेशन क्या होता है, विघटन क्या होता है, समापन क्या होता है, डिजोल्व क्या होता है, सिनेडाई क्या होता है, और आप कहेंगे कि मानसून सत्र क्या होता है, शीत सत्र क्या होता है, आप शून्य काल क्या होता है, प्रश्न काल क्या होता है। तो ये सारी चीजें जो है आप पढ़ेंगे बच्चे, ठीक है। अब हम इसमें एक हेडिंग उठाने की कोशिश करते हैं, एक हेडिंग उठाते हैं समझ पहले, ठीक है। तो मान लो मैंने उठाया संसद का गठन, पहली हेडिंग उठाती है संसद का गठन। तो संसद के गठन में अगर मैं बात करूं कि संसद का जो गठन है, संसद का गठन, तो संसद का गठन ये कहता है, आर्टिकल 79 कहता है, आर्टिकल 79 ये कहता है कि संसद जो है राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, लोकसभा, लोकसभा, राज्यसभा, राज्यसभा से मिलकर बनेगी, से मिलकर बनती है, से मिलकर संसद का निर्माण होता है, संसद का निर्माण होता है, निर्माण वो होता है। ये आर्टिकल हमें 79 कहता है। और किस भाग में है ये, तो आप कहोगे ये जो है पार्ट पांच में है बच्चे, पार्ट पांच में। तो संविधान का भाग पांच ये कहता है आर्टिकल 79 कि राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा को मिलाकर जो है संसद का निर्माण होता है या संसद का गठन होता है बच्चे। क्लियर है? संसद का गठन समझ गए। अब हम जब इसमें गठन पढ़ेंगे तो गठन में हम क्या पढ़ेंगे? गठन में हम पढ़ेंगे कि भाई लोकसभा का कैसे होता है, राष्ट्रपति तो अलग है, राष्ट्रपति तो अगर आप देखेंगे तो कार्यपालिका का हिस्सा होता है क्योंकि वो कानून को लागू करने वाला व्यक्ति होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें भाई राज्यसभा का गठन कैसे होता है, राज्यसभा का गठन कैसे होता है और लोकसभा का गठन कैसे होता है, लोकसभा का गठन कैसे होता है, लोकसभा का गठन कैसे होता है, ये सारी चीजें समझेंगे। अब जब हम राज्यसभा की बात कर रहे हैं तो राज्यसभा में हमें ये पता होना चाहिए कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, राज्यसभा में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देखें ना, तो सबसे पहले आप पढ़ते हैं कि भाई इसकी संरचना क्या है। संरचना का मतलब इसकी स्ट्रक्चर क्या है, कैसे कैसे बनता है और इसके जो है सदस्य क्या होते हैं, इसके सदस्य संख्या। ऐसे ही हम लोकसभा में देखते हैं कि लोकसभा की जो है संरचना, स्ट्रक्चर कैसी है, स्ट्रक्चर कैसी है और इसकी जो है सदस्य कैसे कैसे होते हैं, कितने होते हैं, क्या क्या होता है, ये सारी चीजें हमें पढ़ने पड़ती हैं। तो जब हम संसद का गठन पढ़ते हैं हमें ये पता चल गया कि आर्टिकल 79 में जो है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलाकर संसद का निर्माण होता है और संसद जो है कार्यपालिका में शामिल होता है, कार्यपालिका का हिस्सा होता है। तो संसद के गठन का मतलब राज्यसभा का गठन कैसे होता है, लोकसभा का गठन कैसे होता है। अब लोकसभा और राज्यसभा में से कोई हम एक देख लेते हैं शॉर्ट में कि राज्यसभा का गठन इस तरह से हम देखते हैं। राज्यसभा, राज्यसभा। तो जब हम राज्यसभा में पढ़ते हैं पहला, तो सबसे पहले पढ़ते हैं संरचना। क्या पढ़ते हैं? संरचना। और दूसरी चीज हम क्या पढ़ते हैं, इसकी सदस्य संख्या, सदस्य कौन-कौन होते हैं। अब ध्यान से समझना एक एक चीज, बिल्कुल मैं कह रहा हूं क्रम से चीजों को जोड़ते हुए हम पढ़ेंगे ना, कुछ भी मुश्किल नहीं लगेगा आपको, ऐसा लगेगा कि सारी चीजें आपके सामने चल रही है, विजुअल हो रहा है सब कुछ, ठीक है। तो एक एक चीज हम समझते हुए चलेंगे। अगर हम पहले पॉइंट की बात करें, पहले पॉइंट की बात करें तो आप कह सकते हो पहला पॉइंट कि सर्वप्रथम, सर्वप्रथम तीन अप्रैल, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को council of state, council of state के नाम से गठन हुआ, के नाम से गठन हुआ, ठीक है। गठन का मतलब स्थापित हुआ। तो 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पहली बार जब राज्यसभा बनी तो काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से बनी बच्चे, काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से। और 23 अगस्त, 23 अगस्त 1954 को इसका नाम राज्यसभा हो गया। इसका नाम क्या हो गया? तो आपने कहा राज्यसभा हो गया। इसका नाम राज्यसभा हो गया। पहला पॉइंट ये याद रखना। तो अगर मैं बात करूं स्टेट ऑफ काउंसिल कब बनी, तो आपने कहा 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में। और राज्यसभा कब नाम हो गया उसका, तो आपने कहा 23 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को इसका नाम जो है राज्यसभा हो गया। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये है, जिसे आप राज्यसभा कह रहे हो ना, जिसे आप राज्यसभा कह रहे हो, इसे आप जो है आप कह सकते हो अपर हाउस भी आप इसे बोलते हो। क्या बोलते हो? अपर हाउस भी इसी का नाम होता है। अपर हाउस का मतलब उच्च सदन, उच्च सदन जो है इसी का नाम है बच्चे, ठीक है। क्या नाम है? उच्च सदन। दूसरा जो आप कह रहे हो ना, इसी को जो है हम विशिष्ट या स्पेशल सदन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विशिष्ट सदन। क्यों बोलते हैं विशिष्ट सदन? क्योंकि माना जाता है कि लोकसभा का जो चुनाव है वो जनता करती है, तो कई बार जनता हो सकता है जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर किसी अयोग्य व्यक्ति को चुनकर भेज दे लोकसभा में। तो इसीलिए जो है एक राज्यसभा बनाई गई कि इसमें जो है विषयों के विशेषज्ञ भेजे जाएंगे। लेकिन कई बार इसमें भी जो लोकसभा हार जाते हैं उन्हें जो है बैक एंट्री दे देते हैं, राज्यसभा जिताते हैं। तो इसीलिए इसे विशिष्ट सदन भी कहा जाता है। क्योंकि राज्यसभा जो है भंग नहीं होती, इसीलिए इसे स्थायी सदन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्थायी सदन या स्थायी हाउस भी इसे कहा जाता है। तो ये सारे इसी के नाम हैं, याद रखना। और इसे जो है द्वितीय सदन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? द्वितीय सदन भी कहा जाता है, द्वितीय सदन। तो ये इसी के नाम है। अपर हाउस उच्च सदन कह रहे हो, या विशिष्ट सदन स्पेशल हाउस कह रहे हो, परमानेंट हाउस स्थायी सदन कह रहे हो, या द्वितीय सदन सेकंड हाउस कह रहे हो, इसका मतलब राज्यसभा की ही बात चल रही है बच्चे, ठीक। दूसरा पॉइंट इसमें याद रखना कि यह एक स्थायी सदन है, यह एक स्थायी सदन है, यानी कि परमानेंट जो है हाउस है, यह एक स्थायी सदन है। इसका मतलब क्या हुआ? अर्थात इसका विघटन नहीं होता, अर्थात इसका विघटन, विघटन को क्या बोलते हैं? डिजोल्व बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिजोल्व। डिजोल्व का मतलब ये ऐसा नहीं है जैसे लोकसभा की तरह हर जो है पांच साल पे भंग हो जाती है और दोबारा नए चुनाव होते हैं। तो यह एक स्थायी सदन है, अर्थात इसका विघटन नहीं होता है, नहीं होता है, इसका विघटन नहीं होता है बच्चे। दूसरा अगर मैं बात करूं कि इसके सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष होता है बच्चे। कैसा होता है? तो आप कहोगे, तीसरा पॉइंट अगर मैं कहूं, सदस्य का जो कार्यकाल होता है, टर्म ऑफ मेंबर, तो सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष होता है।
कार्यकाल छह वर्ष होता है, छह वर्ष होता है। ठीक है, सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष होता है बच्चे। कितना होता है? छह वर्ष होता है। दूसरी बात आप ये भी कह सकते हो, ये जो स्थायी सदन है ना, तो आप कह सकते हो कि प्रत्येक दो वर्ष पर, प्रत्येक दो वर्ष पर वन थर्ड सदस्य अपना स्थान छोड़ते हैं, अपना स्थान छोड़ते हैं। इसका मतलब समझ गए ना, कभी भी सारे सदस्यों का कार्यकाल एक साथ पूरा नहीं होता इसमें। हर दो साल पे एक तिहाई का जो है रिटायर होते हैं, फिर उनकी जगह नए चुन ले जाते हैं, फिर दो साल बाद एक तिहाई रिटायर होते हैं, फिर नए चुन ले जाते हैं, फिर दो साल बाद जो है एक तिहाई रिटायर होते हैं, नए चुन ले जाते हैं। तो कभी ऐसा समय नहीं आता जिसमें राज्यसभा के सारे सदस्यों का कार्यकाल एक साथ समाप्त होता हो, इसीलिए इसे स्थायी सदन कहते हैं। इसका मतलब ये डिजोल्व नहीं होता, विघटन नहीं होता। समझ गए? डिजोल्व नहीं होता, विघटन नहीं होता बच्चे। अब हम बात करें कि इसके सदस्यों का चुनाव कैसे होता है, तो इसके सदस्यों का चुनाव जो है अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। उसमें जनता वोट नहीं डालती, हम और आप वोट नहीं डालते, उसमें जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि वोट डालते हैं, यानी कि राज्य की विधानसभाओं के सदस्य वोट डालते हैं इसमें। ठीक है, अब ये तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि हम अपनी क्लास किस तरीके से करने वाले हैं, यानी कि इस तरीके से हम अपनी क्लास करने वाले हैं। थोड़ा सा ये भी समझ लें कि जब हम क्लास कर लेंगे, क्लास का कंटेंट समझ लेंगे, तो उसके बाद जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस कैसे करेंगे या किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, मैंने कुछ बीपीएससी या अदर एग्जाम के कुछ क्वेश्चन उठाने की कोशिश की है यहीं से, लोकसभा राज्यसभा से, तो देखते हैं बच्चे, कुछ क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, चलो चलो देखो बच्चे किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये ध्यान से देखो। हम कुछ क्वेश्चन भी समझ लेते हैं, क्लास तो हमें करनी है, अब डेली करनी है, अपनी ऐप पे क्लास चल रही है। तो अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन जो है बीपीएससी ने ही पूछा है, हालांकि टीचिंग एग्जाम में नहीं है, बीपीएससी के किसी प्री परीक्षा में पूछा गया। कह रहा है कि लोकसभा के लिए आपको लोकसभा का सदस्य बनना है, अगर लोकसभा का सदस्य बनना है तो आपको निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु कितनी है। अगर आपको लोकसभा का सदस्य बनना है तो आपको उम्र चाहिए 25 वर्ष, यानी कि मिनिमम आपकी एज जो है 25 होनी चाहिए, 25। तो आप यहां भी कह सकते हो कि जो मैक्सिमम एज होती है, मान लो किसी क्वेश्चन में यह भी पूछ ले मैक्सिमम एज कितनी होती है, तो मैक्सिमम एज का कोई प्रावधान नहीं है, कोई प्रावधान नहीं है। यानी कि जब तक आप जियोगे जब तक आप जियोगे, जब तक आप जो है लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हो, लेकिन मिनिमम एज है, आप जो है 25 वर्ष पूरे होने चाहिए तभी लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हुआ? बी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो संसद सदस्य, अब की बार उसने ये नहीं कहा कि लोकसभा का है या राज्यसभा का है, ध्यान से देखना, लोकसभा का है या राज्यसभा का। और देखो जो बीपीएससी, जो पीसीएस वाले बीपीएससी होते हैं प्री एग्जाम, उसमें एक और ट्रेंड होता है, उसमें पांच ऑप्शन देते हैं। अगर पांच ऑप्शन आपको दिख रहे हैं इसका मतलब समझ जाओ वो बीपीएससी के पीसीएस में पूछा गया है, यानी कि अपर पीसीएस की प्री परीक्षा में। तो यहां कह रहा है संसद सदस्य बनने के लिए, तो संसद सदस्य जो है या तो लोकसभा से होता है, वो लोकसभा से होता है या राज्यसभा से होता है। तो लोकसभा से उम्र कितनी होती है? तो आपने कहा 25 वर्ष, और अगर राज्यसभा से आप बन रहे हो तो कितना होता है? तो आपने कहा 30 वर्ष। तो मिनिमम कौन सी है? तो आपसे क्वेश्चन पूछा है मिनिमम न्यूनतम उम्र क्या है, तो आपका आंसर क्या होगा? 25 वर्ष। लेकिन अगर वो क्वेश्चन ये कह देता कि राज्यसभा से संसद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है, तो आपका आंसर होना चाहिए था 25 ईयर, यानी कि सॉरी राज्यसभा से 30 वर्ष और लोकसभा से पूछे तो 25 वर्ष बच्चे। क्लियर है? तो यहां संसद सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र पूछी थी, तो न्यूनतम तो लोकसभा वाली होती है, तो 25 वर्ष हो गई। अगला क्वेश्चन देखिए, देखो यहां देखिए, लोकसभा में जो राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित की गई है। जैसे अगर आप देखें सबसे ज्यादा जो सीट है वो यूपी में है, कितनी है यूपी में? 80। और आप बीपीएससी वाले को तो बिहार की बिल्कुल याद रहनी चाहिए क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बिहार में कितनी है? 40 लोकसभा सीट है बिहार में। तो ये जो सीट निर्धारित की गई है ये किसके आधार पर की गई है? यूपी को ज्यादा दे रखी है, बिहार को इतनी दे रखी है, महाराष्ट्र को फिर दूसरे नंबर पर है, फिर आंध्र प्रदेश है, फिर तमिलनाडु है, ये किस आधार पर की गई है? तो जिस प्रदेश की जनसंख्या जितनी है उसी रेशियो में जो है उसकी लोकसभा की सदस्य संख्या निश्चित की गई है बच्चे। तो किसके आधार पर है ये? जनसंख्या के आधार पर है। तो जनसंख्या जिस देश की जितनी ज्यादा होगी, या सॉरी राज्य की, देश की नहीं, जिस राज्य की ज्यादा होगी वहां लोकसभा की सीट ज्यादा होंगी, और जिस राज्य की जनसंख्या कम होगी उसी रेशियो में वहां की लोकसभा सीट भी कम हो जाएंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो भारत के संविधान के अनुसार कह रहा है आर्टिकल बयासी है के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष की जनगणना के आधार पर किया गया है। यानी कि ये जो मैंने बताया कि यूपी को जो है 80 मिली हुई है और बिहार को जो है 40 मिली हुई है, ये जनसंख्या के आधार पर है, तो किस वर्ष की सेंसस के आधार पर है? तो आप कहोगे ये जो नियम है ना ये 1971 की जनगणना के आधार पर है और ये जो है 2026 तक ऐसे ही रहने वाला है, 2026 तक ऐसे ही रहने वाला है।
फिर 2026 के बाद जो पहली जनगणना होगा उसके आधार पर जो है सीटों का बंटवारा होगा, ठीक है। तो जो लोकसभा और राज्यसभा की सीटें बांटी गई हैं राज्यों में, वो किस वर्ष की जनगणना के आधार पर है? तो आपने कहा 1971 की जनगणना के आधार पर है। और चौरासीवें एट्टी फोरवा जो अमेंडमेंट है जो 2001 में हुआ, उसने ये कह रखा है कि ऐसा नियम 2026 तक लागू रहेगा, ठीक है। क्लियर है बच्चे? चलो आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं। यहां देखो, ये भी देखो क्वेश्चन यही है, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की सेंसस के आधार पर किया गया है, तो किस वर्ष तक ऐसा रहेगा? तो मैंने अभी बताया 2026 तक ऐसा ही रहेगा, 2026 तक ऐसा ही रहेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें कंटेंट जब हम कर लेंगे तो एक भी क्वेश्चन जो है आपसे बाहर नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या होती है वो कितनी होती है, अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो अगर मैं बात करूं वो होती है पांच सौ बावन, पांच सौ बावन होती है। पांच सौ बावन में कैसे होता है, जो 530 होते हैं, 530 ये तो होते हैं स्टेट से, कहां से होते हैं? स्टेट से। और जो 20 होते हैं ये होते हैं यूटी से, कहां से होते हैं? यूटी से। और जो दो होते हैं ये होते हैं एंग्लो इंडियन, ठीक है, एंग्लो इंडियन। तो आप कहोगे कि ये क्या कर दिए हैं अब, ये अब समाप्त कर दिए हैं, ये अब नहीं होते, समाप्त कर दिए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो पूछा गया है, अब इसमें पांच सौ बावन तो है नहीं, तो हमें क्या आंसर मानने का, 550, ठीक है। और ये निर्वाचित होते हैं, यानी कि ये इलेक्टेड होते हैं, चुनाव होता है इनका, ये इलेक्टेड होते हैं, और ये नॉमिनेटेड होते हैं जो अब समाप्त हो चुके हैं, ठीक है। अब नहीं होते एंग्लो इंडियन, ये समाप्त हो चुके हैं 26 जनवरी 2020 के बाद। 26 जनवरी 2020 के बाद जो है ये समाप्त हो चुके हैं बच्चे, ठीक है। तो हम यहां बात करें तो कितने हो गए, तो 530 और 20 यूटी से हो गए, ठीक। अगला क्वेश्चन हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखो लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है, क्या पूछा है ये, वर्तमान सदस्य संख्या मैक्सिमम कितनी हो सकती है? तो अगर मैं बात करूं ये 545 होती है बच्चे, कितनी होती है, 545। तो लोकसभा की जो वर्तमान सदस्य संख्या है वो 545 है। अब इसमें भी फिर वही नियम होता है कि दो जो है एंग्लो इंडियन होते हैं, हालांकि वो समाप्त हो गया, अगर उसके आधार पर हो तो 543 होना चाहिए, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो पैट की परीक्षा हुई है उसमें अभी 2021 वाले में भी 26 जनवरी 2020 से समाप्त हो चुकी है, लेकिन 2021 का जो 2022 में पैट हुआ था उसमें भी इन्होंने जो है पांच सौ बावन ही मानी अधिकतम, तो यहां भी कितनी मानेंगे, 545 मानेंगे, ठीक है, 545। तो हमारा आंसर होगा सी बच्चे। आगे बढ़ते हैं, देखो ये क्वेश्चन लिखा है कि लोकसभा में जो केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधि कितना होता है। तो मैंने अभी तो बताया, अगर वो पांच सौ बावन है तो कितनी बताई मैंने, 530 जो है राज्यों से बताई, 20 जो है यूटी से बताई, यूटी से तो कितना होता है, तो आप कहोगे इतना होता है बच्चा, ठीक है। कितना होता है समझ गए सारी चीजें, बताओ कोई डाउट हो तो बताओ।
चलो आगे बढ़ जाएं फिर, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। <clears throat> यहां देखो, लोकसभा को अगर उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग करना है, डिजोल्व करना है, तो कैसे करते हैं? मान लो मान लो कि मार्च अप्रैल 2024 में चुनाव है और वो जो है अभी दिसंबर 2023 में चुनाव कराने हो, तो क्या तरीका है? केवल अगर सरकार जो है बहुमत में है और समय से पहले चुनाव कराने हैं तो भाई एक ही तरीका होता है। अगर प्रधानमंत्री जी और उसकी मंत्री परिषद राष्ट्रपति को कहें, ये सलाह दें कि हम चाहते हैं कि आप अभी चुनाव करा लो, तभी समय से पूर्व चुनाव होते हैं, नहीं तो नहीं होते बहुमत वाली सरकार में। अगर बहुमत नहीं है तो फिर तो सरकार गिर जाएगी और सरकार जो है चुनाव आयोग अपना कार्यक्रम जारी करेगा और जो है चुनाव हो जाएंगे। तो ये कह रहा लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग करना है, तो कैसे करेंगे? तो राष्ट्रपति करेगा, लेकिन मंत्री परिषद की सलाह पर। किसकी सलाह पर? मंत्री परिषद की सलाह पर, ठीक है, मिनिस्ट्री काउंसिल की सलाह पर करता है, एडवाइस पर करता है बच्चे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। राज्यसभा की सदस्य संख्या कितनी है? देखो राज्यसभा की सदस्य संख्या कितनी है, तो अगर मैं बात करूं राज्यसभा की सदस्य संख्या जो होती है मैक्सिमम होती है 250। कितनी होती है? मैक्सिमम होती है 250। और प्रेजेंट में जो है, प्रेजेंट में वर्तमान में कितनी है, तो आप कहोगे 245, वर्तमान में 245, ठीक, समझ गए। तो यहां क्वेश्चन पूछा है कि राज्यसभा की निश्चित सदस्य संख्या कितनी होती है, तो निश्चित सदस्य संख्या 545 तो है नहीं, तो क्या आंसर हो जाएगा? तो आपने कहा 550 हो जाएगा, ठीक है, 550। हम इसे बाद में तोड़ के भी पढ़ेंगे कि 550 में से 238 राज्य और यूटी से होते हैं और बाकी जो है जो राष्ट्रपति है 12 सदस्यों को जो है नॉमिनेट करता है राज्यसभा में। ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे आगे कंटेंट में। और समझिए क्वेश्चन, राज्यसभा के जो सदस्य हैं उन्हें कौन चुनता है बच्चे? राज्यसभा के सदस्य किसके द्वारा चुने जाते हैं? तो राज्यसभा के सदस्य जो है राज्य विधानसभाओं द्वारा चुने जाते हैं बच्चे। किसके द्वारा चुने जाते हैं? राज्य विधानसभाओं के द्वारा चुने जाते हैं। तो राज्य की विधानसभाओं द्वारा राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं बच्चे। क्लियर है? चलो, इनका चुनाव अप्रत्यक्ष होता है, यानी कि जनता वोट नहीं डालती, जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि वोट डालते हैं। यहां देखो, कह रहा राज्यसभा के बारे में कौन सी बात सही है? सही है कह रहा, यह भंग नहीं की जा सकती, यह भंग नहीं की जा सकती, सही है। इसका कार्यकाल पांच वर्ष होता है, गलत हो गया, पांच वर्ष नहीं होता, छह वर्ष होता है। कितना होता है? छह वर्ष, यानी कि यह पॉइंट गलत हो गया। प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य का कार्यकाल समाप्त होता है, सही है। इसके सदस्य 25 वर्ष से, 25 वर्ष नहीं 30 वर्ष होता है। कितना होता है? 30 वर्ष। इसका मतलब यह भी गलत है। इसका मतलब केवल पहला और तीसरा सही है, पहला और तीसरा। कौन से ऑप्शन में पहला और तीसरा है? तो आपने कहा सी ऑप्शन में पहला और तीसरा है।
ठीक है, पहला और तीसरा किसमें है? तो सी ऑप्शन में है। समझ गए सारी चीजें? चलो यहां देखो, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। राज्यसभा के जो सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो आपने अभी कहा छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं। राज्यसभा के सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं बच्चे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो, राज्यसभा को स्थायी सदन क्यों बोलते हैं? परमानेंट हाउस क्यों बोलते हैं राज्यसभा को? क्यों बोलते हैं? सभी सदस्य आजीवन सदस्य होते हैं, आजीवन नहीं, छह वर्ष के लिए होते हैं, इसे विघटित नहीं किया जा सकता है, ये बात बिल्कुल सही है। और कुछ सदस्य प्रति दो वर्ष में, ये भी बात सही है। इसका मतलब इसका आंसर होगा बी और सी दोनों सही है। तो परमानेंट स्थायी, परमानेंट जो हाउस है वो क्यों कहते हैं इसे? क्योंकि एक तो ये विघटन नहीं होता, डिजोल्व नहीं होता, और हर दो सदस्य डिजोल्व क्यों नहीं होता? क्योंकि हर दो साल पे एक तिहाई सदस्य ही पद छोड़ते हैं, इसलिए डिजोल्व नहीं होता। तो दोनों बात सही है, तो इसका आंसर होगा बी और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? भाई भंग ही नहीं होता तो अधिकार किसे होगा? तो आप कहोगे नहीं होता। जब भंग ही नहीं होता तो अधिकार कौन सा होगा? तो आप कहोगे उपर्युक्त में से कोई है। आप कहोगे कि राज्यसभा भंग ही नहीं होता तो फिर अधिकार क्यों पूछ के हमें चला रहे हो? हम इतनी आसानी से चलने वाले नहीं हैं, क्योंकि हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है संसद को। ठीक है, चलो तो पूरी मेहनत जो है बड़ी समझदारी से और कंटेंट और क्वेश्चन को साधते हुए करनी है बच्चे। जिस बच्चे की स्ट्रेटजी जितनी ज़्यादा बेहतर होगी वो बच्चा उतनी ही आसानी से सिलेक्शन ले पाएगा, क्योंकि तैयारी तो सब करते हैं, पढ़ाई भी सभी करते हैं, कोचिंग भी सभी करेंगे, बुक भी सभी करेंगे, लेकिन सिलेक्शन के लिए आपकी स्मार्ट स्ट्रेटजी, स्मार्ट अप्रोच बहुत जरूरी होती है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो, राज्यसभा का आपको सदस्य बनना है, राज्यसभा का सदस्य, तो कह रहा योग्यताओं के बारे में, अर्हताओं के बारे में कह रहा सही उत्तर चुनिए। तो कम से कम उम्र पचास सॉरी तीस वर्ष होनी चाहिए, तीस वर्ष कह रहा तो बिल्कुल सही है। जहां से अभ्यर्थी को निर्वाचित किया जाना है उस राज्य की मतदाता सूची में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए, चलो मान लेते हैं। राज्य के अंतर्गत लाभ का पद धारण नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, तो भाई सब सही है इसमें, तो एक दो तीन सब सही है। ठीक है, तो जहां से भी उसे चुनाव लड़ना वहां की जो है उसे मतदाता होना चाहिए वहां। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन राज्य सूची के विषय में संबंध विधि बनाने की संसद की शक्ति के बारे में सही नहीं है? सही नहीं है। राज्यसभा को घोषित करना होगा कि ऐसा करना राष्ट्र हित में है, नहीं। आर्टिकल जो 249 है ना, आर्टिकल 249 है, वो ये कहता है कि राज्यसभा को जो है राज्य सूची के किसी भी विषय पर जो कानून बनाने की पहल करती है वो राज्यसभा करती है।
तो आर्टिकल दो सौ उनचास क्या कहता है? राज्य सूची के किसी विषय पर काम बनाने की जो पहल करता है वो राज्यसभा करती है बच्चे। तो यहाँ यही काम कहा गया है। तो क्या लिखा है? तो आपने ये कहा राज्य सूची में सम्मिलित विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में विधि केवल कौन बनाती है? तो राज्यसभा बनाती है। ठीक है, राज्यसभा बनाती है। ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो लिखा है निम्नलिखित में से किसके संबंध में राज्यसभा का अनन्य अधिकार है? अनन्य अधिकार का मतलब समझ गए ना कि केवल और केवल उसे ही ये राइट है। तो अगर मैं बात करूं, एक होता है आर्टिकल 249 और एक होता है आर्टिकल 312। 312 अगर राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बनाना है तो आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत केवल राज्यसभा बनाएगी। 312 होता है ऑल इंडिया सर्विस। अगर कोई नई अखिल भारतीय सेवा का निर्माण करना है तो केवल और केवल राज्यसभा करेगी। ये दो राइट ऐसे हैं जो केवल और केवल राज्यसभा का राइट होता है, लोकसभा इसमें नहीं करती। तो पहला तो गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया, ये हो जाएगा। अगर कोई नई ऑल इंडिया लेवल की जॉब बनानी है, हमें अखिल भारतीय सेवा तैयार करनी है, बनानी है, तो वो केवल और केवल आर्टिकल 312 के तहत राज्यसभा करते हैं बच्चे। ठीक है, राज्यसभा करती है। निम्नलिखित में से किसके संबंध में राज्यसभा का अनन्य, ये तो यही क्वेश्चन रिपीट हो गया। ठीक है, यही क्वेश्चन रिपीट होगा, तो आंसर क्या होगा? सी होगा बच्चे। ठीक, चलो एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। ये देख, संघीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व। संघीय क्षेत्र में अगर हम बात करें, लोकसभा की भी सीट है, राज्यसभा की भी सीट है, तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों सदनों में, लोकसभा में भी सीट है और राज्यसभा में भी सीट है। तो संघीय क्षेत्रों का मतलब होता है यूटी को। यूटी को जो सीट दी गई है वो लोकसभा में भी है और राज्यसभा में है, तो दोनों जगह जो है उसका प्रतिनिधित्व है, यानी कि वो रिप्रेजेंटेशन कर सकता है, रिप्रेजेंटेटिव बन सकता है यूटी, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश। तो इस तरह से हमने जो है एक इंट्रोडक्टरी क्लास ली जिसमें हमने ये जाना कि हम किस तरह से कंटेंट पढ़ेंगे और कंटेंट पढ़ने के बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चनों के जो है सॉल्व करेंगे, उनकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि हमारी तैयारी बेहतर हो। अब मैं इस क्लास को जो है यहीं ख़त्म करता हूं और एक बार अपनी बात फिर दोहराता हूं कि बीपीएससी सेवन्थ फेज की जो भर्ती निकली है उसमें पीआरटी कंप्लीट Batch और टीजीटी पीजीटी का लैंग्वेज और जनरल स्टडी वाले पेपर का Batch जो है परचेज करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर से SACHIN ACADEMY ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड करें। अगर कोई वहां से प्रॉब्लम होती है ऐप को डाउनलोड करने में या आपको नहीं मिलती है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी SACHIN ACADEMY ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप को डाउनलोड करने के बाद कोर्स से संबंधित सभी जानकारी वहां को अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है बच्चे, फिर मिलते हैं ऐप पर अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।